हलो एवरिवान वेलकम टू लेकिशास केचेन आज हम बनाने जा रहे हैं प्रोटिन रिच मूंकी डाल का चीला चलिए स्टार्ट करते हैं अपने चीले की रेस्पी इसके लिए मैंने यहां लिए एक कटोरी मूंकी डाल मूंकी डाल को मैंने तीन घंटे पहले पानी में विभो दिया था और इसे अच्छी तरह पानी में से धोलिया है इसे हम जार में डाल कर पीस लेते हैं और हम इसे दरदरा ही पीसेंगे इसमें मैं डाल तू हरी मिर्च और थोड़ा सा नमक नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले चीले की स्टफिंग के लिए मैंने यह लिया है पनीर पनीर को मैंने कद्दू कस कर लिया है और टमाट्वा को मैंने बारिक बारिक काट लिया है साथी में स्वीट कॉन को मैंने हलका से अबाल के रखा था वो ले रहे हैं इसमें आप अपने पसंद की कोई भी वेजटेबल डाल सकते हैं यहां मैं डाल रहे हूं थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और हल्की सी काली मिर्च और मैं यहां डाल रहे हूं कटा वहरा दनिया इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं गैस पर मैंने पैन गरम करने रख दिया है जो हमने डाल का बैटर बना के रखा था इसे हम इसमें डाल का चारों तरफ फैला लेते हैं इसे हलके हाथों से गोल-गोल घुमाना है यह बहुत पतला नहीं फैलाना है इसे थोड़ा सा मोटा ही रखना है डाल का बैटर हमारा ज्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत गाड़ा होना चाहिए इसके किनारों पे हम थोड़ा थोड़ा करके ऑईल डाल लेते हैं ताकि ये अच्छे से सिख पाए एक तरफ से सिखने के बाद में हम इसे पलट लेंगे इसके हम पहले इसको किनारे से धीरे धीरे हटाएंगे चारों तरफ से किनारों से हटने के बाद में इसे पलटेंगे ये देखिए कितना इजीली ये पलट गया और कितना अच्छा सिखा दूसरी साइड से भी हमें से सेख लेंगे दबाके गैस की फिल्म हमारी इस उख़द भी लो ही है इसे लो या मीडियन फिल्म पे हमें सेख लाएं इसे हम फिर से पलेट लेते हैं और इसमें जो हमने इस टॉफिंग बनाई थी वो लग रखते हैं के अंदर थोड़ी थोड़ी कि इस्टफिंग रखकर हम इसे फूल करेंगे कि यह लीजिए अब हम इसे फूल कर लेते हैं कि यह देखे कितना क्रिस्पी और सॉप चीला बनकर तयार हुआ है हमारा इसी तरह से हम अपने सारे चीले बनाएंगे दूसरा चीला डालने से पहले इसे हम पानी डालकर थोड़ा पहुच लेंगे जिससे तबा हमारा खेवा ठंडा हो जाएगा इसे गरम तबे पर नहीं डालते ज़्यादा गरम तबे पर डालने से यह चिपक जाता है इसे भी हम अच्छी तरह से फैला लेते हैं चारों तरफ अगर आप क्रिस्पी चीला पसंद करते हैं तो इस बैटर को थोड़ा पतला करकी फिर फैलाएं उससे यह चीला बहुत पतला बनेगा और क्रिस्पी बनेगा चीले के इस किनारों पे हम हलका हलका सा उयल डाल लेते हैं चीला हमारा एक तरफ से शिक के तैयार है इसे पलट लेते हैं पलटते वक्ट ध्यान रहे हैं बहुत हलके हाथों से पलटे यह तूट सकता है दूसरी तरफ से भी हम इसे सेख लेंगे थोड़ा सा तेल डाल गे इस चीले में भी हम स्टरफिंग भर लेते हैं और इसे फोल्ड कर लेते हैं ये लीजे हमारा दूसरा चीला भी तैयार हो गया है अब हम करते हैं इसकी प्लेटिंग चीलों को हम अरे दहने की चट्नी और सास के साथ सर्फ करते हैं ये देखिए कितने बढ़िये बना हैं हमारे चीलों अगर रैसी भी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें मेरे चैनल को सबिस्क्राइब जरू करें